Okay, let's start without wasting time. आज हम लोग एक कैंडल स्टिक की स्ट्रेटेजी को सीखेंगे जिसको हम बोलते हैं heikinashi. ठीक है, heikinashi की स्ट्रेटेजी क्या है, किस तरीके से ये यूज़ की जाती है, ये सब देखेंगे। और ईच एंड एवरीथिंग, मतलब एंट्री पॉइंट कहाँ रखना है, एग्जिट पॉइंट कहाँ रखना है, स्कैल्पिंग करनी तो कैसे करें, इंटर ट्रेड लेना तो कैसे लें, रिवर्सल्स पहचानना है तो कैसे पहचानें, और ट्रेंड में स्ट्रेंथ कितनी है वो देखना हो तो कैसे देखें, वो सब देखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या है कि what is heikinashi. उससे पहले आप देखो heikinashi आपको लगानी कैसे है। आपको स्क्रीन पे एक चार्ट दिख रहा होगा, उस चार्ट में आपको कैंडल्स पे जहाँ पे आप जा रहे हो उस कैंडल्स को हटा के रिमूव कर देना और heikinashi को यूज़ कर देना। ठीक है, अब यहाँ पे आप जब लगा के देखा होगा तो आपने देखा होगा रेड रेड कैंडल एक साथ बन रही है या ग्रीन ग्रीन कैंडल एक साथ बन रही है, या फिर आपका अगर रेड बने तो डोजी बन रही है, मतलब इस, या ग्रीन बने तो डोजी बन रही है, इसी तरह की कैंडल बन रही है। जबकि एक नॉर्मल कैंडल कैसे बनती है, हैमर भी बनते हैं, कहीं पे शूटिंग स्टार बनता है, कहीं पे इन्वर्टेड हैमर बनता है, कहीं पे हैंगिंग मैन बनता है एंड सो ऑन, है ना। तो इसमें मेजरली आपकी तीन तरीके की ही कैंडल बनती हैं, अभी वो आपको स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे। ठीक है, अभी मैं इसको बताता हूँ कि heikinashi को यूज़ कौन करता है और कैसे करता है। जो आपका एक नॉर्मल कैंडल का नॉइज़ होता है, नॉइज़ का मतलब कभी रेड बन रही है, कभी ग्रीन, फिर रेड, फिर ग्रीन, फिर रेड, एक ट्रेंड आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हो आप, तो वो ट्रेंड को आइडेंटिफिकेशन करने के लिए कुछ लोग heikinashi का भी यूज़ करते हैं। ठीक है, instead of normal candle sticks. With Heikin Ashi आपको रिवर्सल पॉइंट को आसानी से पहचानने में आसानी होगी। ठीक है, और कंफर्मेशन भी मिल जाएगी एक एक्स्ट्रा अगर आप कोई नॉर्मल इंडिकेटर को यूज़ करते हो। जैसे मैं अभी इसमें आपको आगे चल के आरएसआई बताऊंगा कि heikinashi के साथ आरएसआई को कैसे यूज़ करना है, तो उसके साथ मिला के आरएसआई के साथ आप इसमें बेहतर ट्रेड कर सकते हो। ठीक है, then heikinashi की कैंडल बनती कैसे है। ठीक है, बनती मतलब जो ये रेड स्ट्रक्चर बन के आया है, डोजी का स्ट्रक्चर बन के आया है, ये सब चीज़ें बन के कैसे आई हैं वो देखना है। तो सबसे पहले देखो इसको ओपन प्राइस जो होता है इसका, हर कैंडल में चार चीज़ें होती हैं, ओपन प्राइस, लो, हाई या फिर क्लोज। ठीक है, हर कैंडल में होती होती है ये। तो इसका ओपन प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है, इसका क्लोजिंग प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है, इसका हाई प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है और इसका लो प्राइस कैसे कैलकुलेट होता है कैंडल का, वो देखना है। अभी आपको चार्ट में दो स्क्रीन दिख रही होंगी, हाफ में आपको heikinashi दिख रहा होगा और हाफ में आपको नॉर्मल दिख रही है।
अब ये क्वेश्चन आता है कि हम इसका ओपन लो हाई क्लोज जो है वो कैसे निकाला है। सिंपली आप देखोगे, मैं इस कैंडल की बात कर रहा हूँ, ये आपकी heikinashi candle है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 18153 हाई लगा है 18153, 17892 का लो है और क्लोज आपका 18026 है। लो और हाई तो आपका सेम होता है एज पर ये ये वाली जो कैंडल है। ठीक है, अब आता है ओपन और क्लोज निकालने का। अगर मैं बात करता हूँ ओपन की, तो प्रीवियस heikinashi यानी कि 18173 प्लस 18134 यहाँ पे जो आ रहा है आपका, उसको डिवाइड कर दो 2 से तो आपका आ जाएगा इसका heikinashi का ओपन प्राइस। अगर मैं बात करता हूँ क्लोजिंग प्राइस, तो क्लोजिंग प्राइस इसका कितना आ रहा है 18026, ठीक है। ये कैसे निकल के आया, ये जो कैंडल है नॉर्मल कैंडल, इसके चारों प्राइस को डिवाइड कर दो फोर से, तो आपका निकल के आ जाएगा इसका प्राइस। कैसे निकला, eighteen one zero plus eighteen one two zero plus seventeen eight nine two plus seventeen nine nine two divide by four, तो आपका इसका क्लोजिंग प्राइस निकल निकल के आ जाएगा।
बेसिकली लॉजिक क्या है, बायर्स कहाँ पे बैठ रहे हैं, जितना ज़्यादा साउंड कैंडल बन रही है ग्रीन कलर की, आप देख रहे हो चार्ट पे, वो आपके बायर्स को एक्यूमुलेट कर रही है। जितने ज़्यादा आपका रेड कैंडल बन रही है वो आपका बेयर्स को इंडिकेट कर रहे हैं। और जहाँ जहाँ डोजीज बन रही हैं या फिर कैंडल की स्ट्रेंथ वीक हो रही है, वहाँ वहाँ हमें अलर्ट हो जाना है कि यार ट्रेंड में शायद कुछ बदलाव आ सकता है, वो हमारा ट्रिगर पॉइंट हो जाएगा फॉर रिवर्सल्स, ठीक है, जैसा कि आपको चार्ट में दिख रहा होगा। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो ये देखो आप, आपके nifty का चार्ट है, ठीक है, ये एक नॉर्मल कैंडल स्टिक्स है और ये आपका heikinashi है। इसमें देख रहे हो लगातार आपका रेड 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 बन रहा है, ये लगातार आपका ग्रीन ग्रीन बन रहा है, देन ग्रीन ग्रीन या रेड रेड, ठीक है। वेयर इसमें देखोगे तो अलग अलग कलर्स बन रहे हैं। इसमें आपको इतना नॉइज दिख रहा होगा कि कभी रेड बन रही है कभी ग्रीन बन रही है, लेकिन इसमें क्या है, क्लियरली एक बेयर ट्रेंड दिख रहा है। ट्रेंड की trading कैसे होती है वो सारी चीज़ें मैंने आपको प्राइस सेक्शन में सिखा रखी हैं कि ट्रेंड बेस्ड trading करनी है तो कैसे करनी है। इसमें हम सिर्फ heikinashi के बारे में देखेंगे और heikinashi के बेसिस पे trading करेंगे कि कहाँ पे अपने को स्टॉप लॉस ट्रेल भी करना हो, ठीक है, या फिर आपको टारगेट को इन्हांस करना हो तो वो भी इसकी मदद से हो जाएगा। कैसे, अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पे आपको एक ग्रीन कैंडल दिखी, लेकिन अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ कोई ट्रेंड में चेंज नहीं है, करेक्ट। तो अगर आपने यहाँ पे कहीं पे शॉर्ट किया है तो अपने शॉर्ट को कैरी कर सकते हो, ट्रेल कर सकते हो आगे तक। जब भी ट्रेंड वीक होता है उसकी एक पहचान होती है। वो पहचान क्या होती है, मार्केट अगर आपका ऊपर जा रहा है, ठीक है, तो अब जब यहाँ पे लगातार ग्रीन कैंडल्स बन रही होगी heikinashi की, तो यहाँ पे कैंडल्स का साइज छोटा हो जाएगा और डोजी डोजी टाइप की बनने लगेगी। ये आपका पहला अलर्ट साइन होता है कि आपने यहाँ पे रिवर्सल आ सकता है, अगर बाइंग साइड है तो प्रॉफिट को अपने बुक कर सकते हो। सेम चीज अगर आपको रेड कैंडल्स बन रही है तो रेड कैंडल में आपको क्या होता है, मार्केट लगातार नीचे आता जा रहा है, ठीक है, रेड लगातार heikinashi में बनती जा रही है। जहां पे ये डोजी डोजीज बननी शुरू हो जाए, देख रहे हो ग्रीन, वहां पे आपको अलर्ट लगा देना है कि यहां से हो सकता है ट्रेंड रिवर्सल का स्टार्टिंग पॉइंट हो जाए, तो आप एक बड़ा मोमेंटम को कैप्चर कर सकते हो इसकी मदद से। अब इसमें हम एंट्री और एग्जिट कहाँ करते हैं उसको डिसाइड करते हैं। अब एंट्री और एग्जिट को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस बता दूं कि नॉर्मल कैंडल और इसमें क्या होता है, आपको चार्ट पे विजुअलाइज हो रहा होगा। ये क्या है, पहला डिफरेंस अगर मैं बात करूं तो नॉइज फ्री है, ठीक है, मतलब इसमें रेड कैंडल नहीं बननी, कभी ग्रीन बननी, कभी रेड, कभी नहीं, एक ट्रेंड जैसा बन रहा है उसके मुताबिक heikinashi में बनता है। वेरेस जो हमारी नॉर्मल कैंडल स्टिक होती है उसके अंदर नॉइजी चार्ट दिख रहा होता है, ठीक। सेकंड डिफरेंस आपका वो आता है कि कभी कभार क्या होता है कि आपका ये जो कैंडल होती है क्लियर इमेज नहीं दे पाती है ट्रेंड के कि ये ट्रेंड है क्या, तो उस केस में आपका यहाँ पे कंफ्यूजन दूर करता है आपका heikinashi का चार्ट।
और अगर मैं बात करता हूँ कैंडल स्टिक के टाइप्स की, तो जैसा कि हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था कि कैंडल स्टिक्स के टाइप बहुत होते हैं। कोई हैंगिंग मैन हो जाता है, ठीक है, कोई आपका स्पिनिंग टॉप हो जाता है, कोई डोजी हो जाती है, कोई बुलिश एनगल्फिंग हो जाती है, कोई बेरिश एनगल्फिंग हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा टाइप्स होते हैं। मारूबोजू होती है, ठीक है, पिन बार होती है, बहुत सारे टाइप्स होते हैं। जबकि heikinashi में ये सारा कंफ्यूजन दूर करने के लिए सिर्फ तीन ही कैंडल होती हैं। तीन कैंडल कौन कौन सी होती हैं? इस तरीके से आपको बनती हुई दिखेगी, ठीक है, इस तरीके से आपको बनती हुई दिखेगी, एक ये इस तरीके से, एक ये इस तरीके से, और एक आपको डोजी टाइप की बनती हुई दिखेगी, ठीक है। तो ये मेजरली तीन तरीके की कैंडल आपको दिखती हैं। अब जो कैंडल स्टिक अगर आप नॉर्मल, अभी आप प्राइस एक्शन को थोड़ा सा अलग रखना, अगर आप नॉर्मल कैंडल स्टिक्स को देखना चाहते हो तो आपको ट्रेंड रिवर्सल के लिए क्या दिखता है, कोई बेरिश एनगल्फिंग बन जाए, ठीक है, या फिर कोई ऊपर पे एक डोजी या स्पिनिंग टॉप बन जाए, वो चीज़ आपको देखना पड़ता है। कंफर्मेशन कैसे लिए वो थोड़ा सा टफ हो जाता है। वेर इसमें क्या होता है, रिवर्सल को कैप्चर करना स्टार्ट आसान हो जाता है। मार्केट की साइकोलॉजी को समझते हैं थोड़ा सा। देखो, अगर मार्केट ऊपर जाता है तो ऊपर सिर्फ ऊपर ही नहीं जाता रहता है, या नीचे आता है तो सिर्फ नीचे नहीं आता रहता है। कहीं पे एक जगह होती है जब मार्केट ऊपर जा रहा होता है तो थकता है, मतलब बायर्स बेसिकली थक जाते हैं। है क्या गेम, स्टॉक मार्केट गेम क्या है? डिमांड एंड सप्लाई का। जितना ज्यादा डिमांड होगी भाव उतना ऊपर होगा, जितनी कम डिमांड होगी भाव उतना नीचे होगा, जितनी ज्यादा सप्लाई होगी मार्केट में बेयर्स हावी होंगे, जितने ज्यादा आपके बायर्स हावी होंगे उतने बुल्स एक्टिव हो जाएंगे। लेकिन ये एक पॉइंट तो आता है जहां पे आके आपके बायर्स थक जाएं, या कोई एक पॉइंट हो सकता है जहां पे आके आपके सेलर्स थक जाएं, तो वो पॉइंट कहलाता है हमारा रिवर्सल पॉइंट। वो रिवर्सल पॉइंट को हम heikinashi के थ्रू कैसे निकालते हैं कि आपकी कैंडल्स आपकी स्ट्रॉन्ग से कम स्ट्रॉन्ग होनी चालू हो जाती हैं, ठीक है। देन एक एडिशनल पॉइंट है कि टाइम फ्रेम कौन सा यूज करें। सिंपली जो मैंने आपको टाइम फ्रेम्स बता रखे हैं, इंट्राडे trading करते हो तो 5 मिनट या 15 मिनट्स कर सकते हो, अगर स्विंग trading करते हो तो 1 आवर 1 डे का कर सकते हो, और अगर पोजीशन ट्रेड कर सकते हो तो 1 डे 1 वीक का कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, वही सारा टाइम फ्रेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अब आते हैं अपने मेन पार्ट पे। वो मेन पार्ट क्या है कि हमें एंट्री और एग्जिट कहाँ लेनी है, ठीक है। अगर रिवर्सल खेल रहे हैं तो एंट्री कहाँ ली जाए, अगर हम ट्रेंड कंटिन्यूशन खेल रहे हैं तो कहाँ एंट्री जाए। रिवर्सल का मतलब समझ में आ गया होगा कि ट्रेंड एक अप ट्रेंड में चल रहा है, वो रिवर्सल होकर डाउन कब कन्वर्ट होगा, और कंटिन्यूशन मतलब एक अप ट्रेंड चल रहा है तो लगातार अप होता जाएगा, ठीक है। तो वो चीज़ हम लोग देखते हैं, इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, वो पॉइंट्स दिख रहे हैं। अब आते हैं इसकी कंडीशंस पे, और कंडीशंस देखते हैं और उसके हिसाब से ट्रेड कैसे लेते हैं। सबसे पहले देखो कैंडल कैसे बनती है। जो प्रीवियसली आपको कैंडल्स दिखती हुई आ रही हैं, या तो ये डोजी होगी, या एक स्मॉल कैंडल होगी, या बोथ साइडेड विक होगी, है ना। विक मतलब आपकी शेडो, ठीक है। अगर नहीं है तो इग्नोर कर दो और डोजी को फाइंड करने की कोशिश करो। डोजी तो पता है ना कि एक जिसमें विक्स होती है, बॉडी बहुत छोटी होती है, वो डोजी कहलाती है ना। देन क्या करना है आपको, जो भी नेक्स्ट कैंडल है या फिर आपकी प्रीवियस जो भी कैंडल है उसके पास लोअर विक ना हो और बहुत ही छोटी सी स्मॉल विक हो, ठीक है। एक तरीके की कैंडल ये हो जाती है। अब देखते हैं इसकी बाइंग और सेलिंग कहाँ करनी चाहिए, स्टॉप लॉस कहाँ होगा और टारगेट कहाँ होगा, ठीक है।
मैं पहले आपको कंडीशन समझाता हूँ, आपको चार्ट पे दिख रहा होगा, और उसके बाद फिर हम लोग, मैं आपको कुछ चार्ट के एग्जांपल्स और एडिशनल दूंगा। सबसे पहले देखो, आपको रिवर्सल प्लान करना है किस तरीके से। लगातार आपकी ग्रीन ग्रीन कैंडल बनती जा रही है, ग्रीन ग्रीन लगातार ऊपर मार्केट जा रहा है, जहां आपकी डोजी बननी शुरू हो जाए आपका गन पॉइंट वहां पे लोड हो जाना चाहिए। ट्रिगर नहीं दबाना है अभी, अभी सिर्फ गन लोड करनी है, ठीक है। वहां आपकी गन लोड होती रही। सेम चीज क्या होगा, रेड कैंडल लगातार लगातार बनती जा रही, बनती जा रही, बनती जा रही है। उसके बाद आपको डोजी का कैंडल ढूंढनी है, एक बनेगी डोजी, दो बनेगी, तीन बनेगी। अभी सिर्फ आपको गन लोड करनी है, ट्रिगर नहीं दबाना है। The moment doji का हाई टूटे तो बाइंग, अभी मैं आपको बाइंग की कंडीशन बता रहा हूँ, ठीक है। बाइंग और सेलिंग अलग अलग। बाइंग की कंडीशन का बताना है, डोजी का जैसे ही हाई टूटेगा और वो साउंड कैंडल होनी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि डोजी का हाई डोजी की कैंडल से टूट रहा है फिर नॉर्मल छोटी सी बॉडी की कैंडल से टूट रहा है, नहीं। आपको डोजी की कैंडल का हाई एक साउंड कैंडल जिसमें विक बहुत छोटी हो, शेडो बहुत छोटी हो, उसके थ्रू टूटना चाहिए। प्लस आरएसआई को 60 क्रॉस करना चाहिए। ध्यान से सुना, रिपीट करता हूं, आपको डोजी कैंडल्स लगातार मिल रही हैं, जैसे ही डोजी कैंडल का हाई टूटेगा आपको बाइंग की तरफ इनिशिएट करना है, ट्रेड की तरफ, लेकिन साथ में आरएसआई 60 अबव क्रॉस होनी चाहिए। और जो कैंडल तोड़ रही है उस कैंडल का बॉडी साइज बड़ा होना चाहिए, विक बहुत छोटी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, मतलब बहुत ही नाम के बराबर। तो आपको बाय करना है। स्टॉप लॉस कहाँ पे होगा आपका? स्टॉप लॉस होगा जो डोजी वाली कैंडल है उसके लो प्राइस का। टारगेट कहाँ होगा? टारगेट आप इसमें वन टू टू या फिर जो भी नेक्स्ट लेवल, कोई एक पर्टिकुलर लेवल ड्रॉ करना, वो नेक्स्ट लेवल पे आपका टारगेट होगा। अब इसमें एक बोनस टिप है आपके लिए, वो बोनस टिप ये है कि अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल नहीं बन रहा है, लेट से आपने बाय किया और आपका जो नेक्स्ट लेवल आ रहा है वो बहुत पास में आ रहा है और आपका जो रिस्क है वो वन इस टू वन से कम बन रहा है, तो ट्रेड नहीं लेना। मतलब आपका टारगेट क्या है, जो नेक्स्ट लेवल। अब लेवल कैसे बनते हैं वो सिंपली मैंने आपको नीचे जो वीडियो कम दिख रही होगी डिस्क्रिप्शन में उसमें बता दिया है, लेकिन आपने बेसिकली स्विंग्स कनेक्ट करने होते हैं, वो आपको एक लेवल निकालने की आर्ट होती है, ठीक है, वो आप देख लेना, पता चल जाएगा। तो लेवल आपका टारगेट हो जाएगा और स्टॉप लॉस आपका डोजी का लो हो जाएगा बाइंग की कंडीशन। नाउ क्वेश्चन आता है व्हेन टू सेल, सेल कहाँ करना है? लगातार लगातार कैंडल्स बन रही हैं, जहां डोजी फॉर्म होनी चालू हो जाए उसके बाद आपको उसके लो टूटने पे जो डोजी का लो होगा वो रेड साउंड कैंडल के साथ टूटे, मतलब उस रेड कैंडल में विक छोटी होनी चाहिए और आपका बॉडी बड़ी होनी चाहिए, बॉडी का साइज, ठीक है। अब आपका इसका स्टॉप लॉस क्या होगा, जो डोजी कैंडल है उसका हाई, ठीक है। इसमें आपके साथ एक कंडीशन याद रखनी है, आरएसआई 40 की तरफ नीचे से जा रहा हूं, मतलब 40 के नीचे ब्लो तोड़ रहा हूं, ठीक है, ये आरएसआई की कंडीशन। तो आरएसआई को heikinashi के साथ मिला के एक्यूरेसी इंक्रीज हो गई है और कुछ नहीं है, ठीक है। टारगेट क्या होगा, नेक्स्ट लेवल जो भी नीचे के साइड आ रहा होगा वो आपका एक टारगेट बन जाएगा। अब इसी को मैं आपको चार्ट पे जो दिखा रहा हूं, आपको दिख रहा होगा कि इस तरीके की डोजी पे आपको बाय ट्रेड नहीं लेना है और इस तरीके की डोजी की जब टूटेगा लो तो आपको सेल ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये गलती नहीं करनी है। कौन से तरीके का करना है मैं आपको फिर से एक बार अब अपने बोर्ड पे चार्ट पे दिखा देता हूं, हालांकि आपको इसमें समझ में आ गया होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूं।
यहाँ पे अगर आप देखोगे this is your sound candle, ठीक है। अभी आप देखोगे, ध्यान से देखना, यहाँ पे आपकी कैंडल वीक हुई, पहली डोजी बनी, मेरी गन ट्रिगर हुई, अभी मैंने दबाया नहीं है ट्रिगर, अभी सिर्फ गन लोड हुई है। क्या इसका लो टूटा? नहीं टूटा। इसका लो टूटना चाहिए इस वाले डोजी का हायर मतलब स्ट्रॉन्ग बेयर कैंडल से, इग्नोर कर दो, नीचे आ गई। फिर अगेन इसने मारा ऊपर, देन आपकी डोजी बनी, नहीं, यहाँ पे आपकी डोजी बनी, ठीक है। और इस डोजी के बनने के बाद आपको जब इस, इसने आपकी साउंड कैंडल दी, अब आपका शॉर्ट ट्रेड ट्रिगर हो सकता है इस केस में, तब आप उसको शॉर्ट कर सकते हो। बाइंग के ट्रेड में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपकी लगातार डोजीज बन रही हैं यहाँ पे, लेकिन अब जब इसने तोड़ा नेक्स्ट कैंडल, ध्यान से देखना, एक गलती नहीं करना, इस कैंडल ने आपका ताकतवर कैंडल नहीं है तो नहीं इग्नोर करेंगे, प्लस साथ में आरएसआई भी 60 क्रॉस नहीं कर रहा है। इस कैंडल को अगर आप देखोगे तो इस कैंडल पे आपका आरएसआई भी 60 को क्रॉस कर रहा है और कैंडल भी आपकी जो डोजी का वो थी वीक कैंडल, कैंडल भी स्ट्रांग हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बाय करना है। बाय और सेल के मैंने आपको दोनों के ही केसेस बता दिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा कि heikinashi कैसे काम करती है, किस तरीके से एंट्री और एग्जिट ली जाती है, किस तरीके से आरएसआई को मिला दोगे तो एक्यूरेसी बढ़ जाएगी। इस स्ट्रेटेजी को मैंने बैक टेस्ट किया है, फॉरवर्ड टेस्ट नहीं किया है। आप एक बार चाहें तो फॉरवर्ड टेस्ट करके इसको इंप्लीमेंट कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। See you next video, till then bye bye.